आदेशानुसार काफी ऐप्स ब्लॉक कर दी गई हैं, जिसके कारण अब आप ये ऐप्स डाउनलोड या इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे।
रिसेंटली free fire को प्ले स्टोर से हटा दिया गया है। अब यहाँ पर यार काफ़ी सारे लोगों के मन में डाउट चल रहे हैं, क्या एक्चुअल में free fire ban हो गया है और प्ले स्टोर से क्यों हटाया गया है। कंप्लीट डिटेल समझ लेते हैं इस वीडियो में, क्योंकि कल से free fire ban से रिलेटेड काफ़ी सारी ऐसे वीडियोस बन रही है, काफ़ी सारी ऐसे न्यूज़ वायरल हो रही है जिसमें बताया जा रहा है कि यार एक्चुअल में जो free fire है बैन कर दिया गया है, प्ले स्टोर से फाइनली रिमूव तो हो गया है। अब डिस्कशन कर लेते हैं यार क्या एक्चुअल में free fire ban हुआ है और हुआ है तो किस रीज़न की वजह से हुआ है, कंप्लीट डिटेल समझते हैं। मैं आप सभी को बता दूं कि कल मैंने रिसेंटली देखा था कि एप्पल और आईओएस दोनों से ही मतलब कि प्ले स्टोर, प्ले स्टोर में तो पहले था और लेकिन सबसे पहले जो है एप्पल स्टोर और आईओएस दोनों से free fire को रिमूव कर दिया गया था। लेकिन फाइनली आज जो है प्ले स्टोर से भी इसको रिमूव कर दिया गया है। लेकिन मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि एक्चुअल में इसके पीछे का रीज़न क्या है और क्या एक्चुअल में free fire ban हुआ है वो आपको लास्ट तक समझ में आ जाएगा। अब मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि बॉटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया मतलब कि PUBG mobile India and free fire दोनों की कॉन्ट्रोवर्सी चल रही थी। पबजी वालों का कहना था कि कुछ जो स्पेसिफिकेशन या फिर जो कुछ चीज़ चीज़ें हैं, मान लो आप लोग मान लो एग्जांपल के लिए गन्स वगैरह बम्स वगैरह है जो कि उनके कॉपी करे गए हैं। पबजी वालों का कहना था कि उनको कॉपी किया गया था, लेकिन free fire वालों का इस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं था। तो हुआ ये कि दोनों के बीच जो है कुल मिला के ऐसा केसेस वगैरह चल रहे थे, कोर्ट में केस वगैरह चल रहे थे। तो फाइनली इसकी पुष्टि कर दी गई है। इसमें जो है पबजी वालों का जो भी free fire वालों ने कॉपी किए थे उसकी पुष्टि हो गई है। तो अभी क्या किया गया है, इसमें साफ बता दिया गया है कि हाँ ऐसी ऐसी चीज़ें हैं। तो अभी हुआ ये है कि प्ले स्टोर से नॉर्मली जो है free fire को रिमूव कर दिया है। अब ये रिमूव कब तक किया है इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट ऐसा नहीं है कि अभी इसको बैन कर दिया हो, इसका कोई भी कंफर्मेशन नहीं है कि free fire को हमेशा के लिए बैन किया गया हो। थोड़ा बहुत अपडेट के बाद या फिर थोड़ा बहुत चेंजेस के बाद हो सकता है कि होप वापस से आ जाए। बाकी यार लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और भी अपडेट मैं आपको देते रहूँगा।